देखिए, इनका जब भी कोई ऐसा कंट्रोवर्सी एक आदेश आएगा वो चुन एज ए चुनाव के वक्त आता है।
हम्म
अब देश की जनता समझ गई है कि ये चुनाव के वक्त इनके पास कोई मुद्दा नहीं है। ये विकास के नाम पे नहीं मांग सकते, अपने कार्य के नाम पे नहीं मांग सकते, सुशासन के नाम पे नहीं मांग सकते। ये किस पे? हिंदुस्तान के अंदर BJP का जो भी नेता हो, चैलेंज है मेरा, अगर वो पाँच मिनट हिंदू मुस्लिम और पाकिस्तान कब्रिस्तान शमशान को छोड़ करके पाँच मिनट खड़े होकर बात कर ले, कर नहीं सकते।
तो ये जो कानून लेकर के आ रहे हैं जनसंख्या नियंत्रण वाला, इससे मुसलमानों को क्या मतलब है इस कानून से?
क्या तो मुसलमान कहाँ कह रहे हैं इसमें कुछ? वे तो चुप बैठे।
नहीं, आपने कहा था ना।
दे, देखिए मैं क्या कह रहा हूँ, इनके पास कुछ नहीं है।
हाँ,
जनसंख्या नियंत्रण कानून अगर इन्हें लाना है तो वो केंद्र सरकार लाएगी या उत्तर प्रदेश सरकार लाएगी, पहले तो बताओ।
राज्य सरकार ला सकती है अपने इलाके में।
उससे कुछ नहीं होता, इससे कोई फायदा नहीं होता। केंद्र अगर कानून बनाए तो कम से कम इम्प्लीमेंट होगा। आज ये सरकार कोई कानून बनाए, दूसरी सरकार आए उसे निरस्त कर दे, तो कम से कम केंद्र में एक कानून बनेगा तो वो लंबे समय तक चलता है।
तो योगी जी जो लेकर के आ रहे हैं इस कानून को, जो बात चल रही है, प्रक्रिया चल रही है कानून बनाने की, किस तरह से देखते हैं आप इसको?
चुनावी मुद्दा,
अच्छा,
कोई इसमें दम नहीं है।
लेकिन जो BJP के मंत्री वो तो खुद कहते हैं कि आप छह छह बच्चे पैदा करिए, हिंदू खतरे में।
तभी तो मैं कह रहा हूं, उनसे पूछो हिंदू कहाँ खतरे में है? हिंदू बहुसंख्य आदमी खतरे में कैसे हो जाएगा? अरे तुम पच्चीस आदमी, हम दो आदमी, तो तुम्हें दो आदमियों से खतरा है। जब अंग्रेजों जब मुगलों का राज था हिंदू ना तब खतरे में था, जब अंग्रेजों का राज था ना हिंदू तब खतरे में था, जब सड़सठ साल दूसरे राज पर उसकी सरकारें रही ना तब हिंदू खतरे में था। हिंदुस्तान का राष्ट्रपति मुस्लिम, प्रधानमंत्री सिख, ना तब खतरे में था। जब से BJP आई तब से हिंदू खतरे में आ गया। तो मैं फिर कहता हूं कि दोस्तों, ना हिंदू खतरे में है ना मुसलमान खतरे में है। अरे ये धर्म का चश्मा उतार करके देखो, ये तो नेताओं की कुर्सी खतरे में है, BJP की कुर्सी खतरे में है।
हरेंद्र जी, सत्तर के दशक में इंदिरा गांधी की सरकार थी, वो एक उन्होंने अभियान चलाया था नसबंदी वाला। उस अभियान के बाद में इंदिरा गांधी की सरकार चली गई थी। क्या लगता है योगी जी ये ट्रम्प का पत्ता डाल रहे हैं जनसंख्या नियंत्रण कानून का, कुछ असर पड़ेगा क्या राजनीति में इसका?
देखिए, विनाश काले विपरीत बुद्धि, एक कहावत है।
हाँ,
और एक और कहावत है कि जब गिद्दड़ के दिन ओले आवे गांव की तरफ को भगे। अब ये प्रदेश में कोई काम तो कर नहीं सकते, ये जनता पे थोपते हैं हर काम, और जनता अब के वोट करने वाली है, बता देगी इसको करने दो जो कर रहा। अच्छा पाँच छः महीने हैं, पाँच छः महीने बाद तो पुराने धंधे पे मठ में जाके घंटा बजाना।
लेकिन यदि ये कानून बन जाता है जनसंख्या नियंत्रण का हमारे देश में, तो इससे दिक्कत क्या है?
देखिए, मैं मैं ना तो इसके विपक्ष में ना मैं इसके पक्ष में, लेकिन अगर एक शुद्ध मन से आपको कोई कार्य करना है तो शुद्ध मन है, केंद्र सरकार लाए,
हाँ, तब सही रहेगा।
केंद्र सरकार लाए ना, कोई भी कानून हो केंद्र सरकार लाए, जनता से पूछ के लाए। अब ये क्या करते हैं?
सरकार का कहना है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून लाने से एक तो भुखमरी कम हो जाएगी और जो बेरोजगारी है वो भी कम होगी, संसाधन जो कम पड़ रहे हैं वो थोड़ा सा बराबर हो जाएंगे।
हम्म हाँ जा चल तो मैं फिर कह दूं, अब जब कहना ही है, छह सात भाई बहन तो यही योगी हर हैं, बताएं, और पांच छह मोदी हर हैं, हैं बताओ कि इन BJP वालों के गिन लो सारों के, हमारे तो गिनिए मत, बता।
हम्म हम्म लालू जी की बड़ी संतान है।
अरे मैं कह रहा हूं इन नेताओं के गिन लो, हमें क्या जो खो। अब जो कानून आएगा, अगर इस भाई के तीन बच्चे हैं, चार हैं, पांच हैं, जितने हैं, वो कानून इस पे इम्प्लीमेंट नहीं होगा।
हम्म लेकिन सरकार का
अगर इस बच्चे ने शादी करी और इसके एक बच्चा है तो दूसरा होगा तो ये उस कानून के अंतर्गत रहेगा। तीसरा हो गया आज के बाद, जब जिस दिन से कानून धरातल पे आ जाएगा उसके बाद वो इम्प्लीमेंट होगा। जब तक कानून बनेगा उसके बाद कब इम्प्लीमेंट होगा, इतने सरकार चली जाएगी तो क्या फ़ायदा क्या। अगर लाना था जिस दिन सरकार में बैठा था उस दिन ले आते।
हरेंद्र जी, सरकारें हैं हमारे जो देश में, वो संसाधन तो नहीं बढ़ा रहे हैं नौकरी के और रोजी रोटी के, वो जनसंख्या कम करने की बात करते हैं, ये कितना जायज़ है?
देखिए, जो राजा अपनी प्रजा को रोजगार ना दे सके वो क्या चाहता है?
हम्म
जनता को मार दो, कम हो जाएगी जनता।
और गरीबी तो कम करने की बात करती है सरकार।
हाँ तो ये गरीबी कम करने का तो तरीका, मार दो, भूखी मर जाएगी। अरे रोड, शिक्षा पे, स्वास्थ्य पे, रोजगार पे कोई बात नहीं होगी। मंदिर मस्जिद तुझे खाने को दे रहे हैं, बता, मंदिर मस्जिद तुझे खाने को देंगे? खाने को कब होगा? इंडस्ट्री लगे, रोजगार बढ़े, शिक्षा बढ़े, स्वास्थ्य बढ़े। और ये चाहते ही नहीं। ये अगर शिक्षा देंगे तो तुम सवाल करोगे, सवाल करोगे तो इनकी टाइं टाइं फीस होगी। तो ये चाहते ही नहीं, ये चाहते हैं तुम अनपढ़ रहो, जाहिल रहो, गंवार रहो,
लेकिन जनता तो यही चाहती है ना हमारे प्रदेश की,
यार जनता क्या चाहती है?
राम मंदिर चाहती है, मंदिर मस्जिद चाहती है।
जनता तो तो तभी तो मैं कह रहा हूँ वह भी बेचारे पढ़े लिखे नहीं है ज़्यादा।
अब देखो चंदा, हम्म
जब तुम उन्हें शिक्षा दे दोगे, क्या किसी पढ़े लिखे आदमी ने तुमसे कहा है कि मुझे मंदिर चाहिए, मस्जिद चाहिए, मुझे शिक्षा नहीं चाहिए, मुझे रोजगार नहीं चाहिए? किसी एक व्यक्ति ने कहा है?
लेकिन जो लोग हैं वो तो यही चाहते हैं कि मंदिर बने, चाहे एजुकेशन सिस्टम कैसा ही फेल हो जाए।
वो देखिए उसकी मानसिकता पढ़ लेना आप, जो आपसे ये शब्द कह रहा वो या तो RSS का होगा या BJP का अंधभक्त होगा।
स्कूल, हमारे देश के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने सबसे पहले चंदा दिया था मंदिर के लिए,
तो फिर अगर राष्ट्रपति महोदय दलित में आते हैं, पिछड़ों में आते हैं?
दलित में आ रहे हैं।
दलित में आते हैं। राष्ट्रपति महोदय, मैं आपसे अनुरोध करूंगा, क्योंकि आप पर टिप्पणी नहीं कर सकते महामहिम पे, मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि देखिए आपके देश में क्या हो रहा है। उस राम मंदिर का जब शिलान्यास होता है तो आपको दलित होने के नाते निमंत्रण नहीं दिया जाता, और जब वोट की राजनीति होती है तो आपसे देश को दिखाने के लिए कि पहला चंदा दलित ने दिया तो चंदा आपसे ले लिया।
लेकिन झंडा और डंडा राम के नाम पे सबसे ज़्यादा जो ओबीसी जातियां हैं वो उठाती हैं।
देखिए
और जब जब चंदा चोरी हुआ है वो कोई खुलकर सामने नहीं आया है आज ओबीसी जातियों में से।
सब ने कर रहा, सब मांग रहे, सब कह रहे कह रहे अब क्या इनका सारा चंदा फंडा सारा लिखाड़ देंगे, जरा आ जाओ चुनाव में को
मंदिर ट्रस्ट जो बनाया गया उसमें एक भी ओबीसी नहीं है, ओबीसी का एक भी व्यक्ति नहीं है।
ना। ये देखिए इस देश का नाश तो नहीं हो रहा, जहाँ मरेंगे कटेंगे मजदूरी करेंगे वहाँ S C S T O B C दलित मरो, और जहाँ मलाई खाने का रस मलाई खाने का वहाँ ये पाँच सात परसेंट जो ये मारेंगे मौज।
हम्म हम्म अच्छा, चंपत राज बंसल हैं जो जो कमेटी उसमें जो ट्रस्ट में सबसे बड़े पद पर हैं, वो भी कह रहे हैं कि मुझ पर तो आरोप लगते रहे हैं। एक बनिया है जो बंसल बिरादरी है, वो बनिया है, उनके खिलाफ कोई क्यों नहीं बोल पाता है? जो चंपत राय बंसल है ट्रस्ट में, उन पे आरोप लग रहे हैं कि ये चंदा जो है गड़बड़ गड़बड़ हुआ है पिछले कई साल से।
देखिए उसके खिलाफ कार्रवाई कौन करेगा, कौन करेगा? जब आपको भी उसमें से हिस्सा जा रहा तो क्या आप कार्रवाई करेंगे? नहीं करेंगे।
अच्छा,
ये है सबसे बड़ी बात। क्यों नहीं बोल रहे कि अगर उसके खिलाफ कार्रवाई कर दी तो उसका मुंह तोते की तरह खुल जाएगा, और तोते की तरह मुंह खुलते ही ये सारे जद में आ जाएंगे जितने सफ़ेद पोश बैठे। भाई वो जो एक वो उन्नाव का कहाँ का था वो, नहीं नहीं अब वो जो ब्राह्मण मारा था अपराधी जिसका अंत विकास दुबे, विकास दुबे ने जब सरेंडर कर दिया और वो कानपुर लाया जा रहा था, उसे रास्ते में क्यों मारा?
कुलदीप सेंगर, दुबे, विकास दुबे। हम्म
अगर उसे नहीं मारते तो पुलिस के अधिकारियों का नाम आता, सफ़ेद पोश का नाम आता, सारे ये जो बड़े बड़े नेता हैं ये सब उसके गुर्गे थे, तो सबका नाम छुपाने के लिए उसकी बलि चढ़ा दी।
अच्छा, मतलब एनकाउंटर में उसकी जान ली गई थी।
पक्का एनकाउंटर किया गया, जानबूझ के किया गया, प्री प्लान था, मुख्यमंत्री से लेकर सारे इन्वॉल्व थे उसमें,
अच्छा
वरना तो सारों का खुल जाता नाम।
हरेंद्र जी, छब्बीस तारीख आ रही है, किसानों ने फिर से कह दिया है कि हम जो वो है राजभवन उनका घेराव करेंगे,
जी हाँ,
क्या है तैयारी?
देखिए जितने भी राजभवन हैं देश के अंदर, वहाँ वहाँ किसान जाएंगे, अपना धरना प्रदर्शन करेंगे और राज्यपाल महोदय के माध्यम से राष्ट्रपति को ज्ञापन जाएगा।
हम्म।
वो तैयारियां हैं और वहाँ आसपास के किसान आएंगे, वो करेंगे। कमेटी के लोग जो हैं वो राजभवन जाएगा एक,
सात महीने से ज्ञापन ही दे रहे हो।
और क्या करें, लठ मारे किसी के। किसानों का आंदोलन है, वो किसानों की तरह चलेगा। आंदोलन कैसे चलाना है, ये आंदोलन के जो रणनीतिकार हमने चालीस चुन रखे हैं वो तय करेंगे। हमें क्या करना है वो हम तय करेंगे, सरकार से हम पूछ के अब कोई तय नहीं करेंगे।